आज किचन में बन रहा है रसगुल्ला। रसगुल्ला। आज की जो ये रेसिपी है वर्ल्ड वाइड फ़ेमस रेसिपी है। सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनने वाला है ये, बिल्कुल अंदर तक इसके रस भरा होगा। गोल गोल सॉफ्ट एंड स्पॉन्जी रसगुल्ला और मुँह में डालते ही ये घुल जाएगा। अब मार्केट स्टाइल रसगुल्ला आप घर पे बना सकते हैं आसानी से। बहुत ही हिट एंड ट्रायल के बाद मैंने इस वीडियो को बनाया है तो मेरे साथ इस वीडियो के एंड तक बने रहें। सबसे पहले वो चाशनी बना लेते हैं जिसमें रसगुल्ले को डिप करना है, यानी कि Dipping syrup. उसके लिए एक पैन लेंगे और उसमें ऐड करेंगे हाफ़ कप शुगर। साथ ही इसमें ऐड करेंगे एक कप से थोड़ा सा ज़्यादा पानी, यानी कि जितनी आपने शुगर ली है उससे डबल से थोड़ा सा ज़्यादा। अब गैस ऑन करेंगे और इसे तब तक पकने देंगे जब तक चीनी जो है अच्छे से डिज़ोल्व नहीं हो जाती, घुल नहीं जाती और पानी में एक बॉयल नहीं आ जाता। इसको बीच बीच में अच्छे से स्टर करते जाएँगे ताकि चाशनी अच्छे से डिज़ोल्व हो जाए। और देख सकते हैं आप, बॉयल भी आ चुका है और चीनी भी डिज़ोल्व हो चुकी है। अब फ्लेम को बंद कर देंगे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है, इससे ज़्यादा कुक नहीं करना है हमें। फ्लेम को बंद करने के बाद एक बाउल में ये चाशनी को ट्रांसफ़र कर लेंगे। इसे रूम टेम्परेचर पर आने तक ऐसे ही छोड़ देंगे। तब तक हम रसगुल्ले की बाकी तैयारी कर लेते हैं। अब रसगुल्ले के लिए जो छेना बनाना है वो तैयार कर लेते हैं। एक भारी तले के बर्तन में ऐड करेंगे half litre full fat milk. मैंने यहाँ बफेलो मिल्क लिया है, यानी कि भैंस का दूध। अब फ्लेम ऑन करेंगे और इसे सिमर आने तक बीच बीच में स्टर करते रहेंगे, यानी कि एक बॉयल आने तक। छेना की क्वालिटी जो है वो दूध पे डिपेंड करती है किस टाइप का दूध ले रहे हैं। मैंने यहाँ पे फुल फैट बफेलो मिल्क लिया है, इससे बेस्ट रिजल्ट्स आते हैं, तो आप ये यूज़ करें। अब एक बॉयल आ चुका है, फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे एक दो मिनट के लिए ऐसे ही रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। अगर आप इमीडिएटली दूध को फाड़ने की कोशिश करेंगे तो जो छेना है वो हार्ड हो सकता है। सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग मैं आपके साथ share कर रही हूँ कि इसे एज इट इज़ एक दो मिनट के लिए रेस्टिंग पोजीशन पे छोड़ देंगे। अब एक दो मिनट बाद एक बाउल में लेंगे दो टेबलस्पून विनेगर और दो टेबलस्पून ही पानी। अब मिक्स कर लेंगे। अब विनेगर के मिक्सचर को धीरे धीरे करके दूध में ऐड कीजिए और हल्के हाथों से इसे स्टर कीजिएगा। ये थर्ड टिप है, इसे ध्यान में रखिएगा। आप देखेंगे कि धीरे धीरे जो आपका दूध है वो फटना शुरू हो गया है। जितना विनेगर रिक्वायर्ड है उतना ही ऐड कीजिएगा दूध को फाड़ने के लिए। जो क्वांटिटी मैंने यहाँ पे ली है, दो टेबलस्पून विनेगर, दो टेबलस्पून वाटर, वो इनफ है दूध को फाड़ने के लिए। आप देख सकते हैं कि जितना छेना है वो अलग हो चुका है और ग्रीन कलर का जो मट्ठा है यानी कि वे, वो अलग हो चुका है। इस स्टेज पर आपको छेना को स्ट्रेन करना है। छन्नी पे मलमल का कपड़ा रखना है और इस छेना को छान लेना है।
और छानते ही इमिडिएटली इसको फ्रेश वाटर से धोना है। ज़्यादा नहीं, बस जो विनेगर की खटास है वो निकल जाए। इसको धोने के बाद जो पानी बचता है ना, उसे फेंकिएगा मत, ये बहुत काम की चीज़ है। इसे आप किसी भी करी वाली सब्ज़ी बनाने में यूज़ कर सकते हैं। एक बार जब आपने इसे धो लिया है ना तो आपको क्या करना है, मलमल का कपड़े को हल्का सा फोल्ड करके चारों साइड से हवा में इसको एक दो मिनट के लिए ड्रिप करने के लिए टांगना है, जब तक कि जो बचा हुआ वे है वो निकल नहीं जाता। और इसको हल्के से हाथ से एक दो बारी दबाना है, ज़्यादा भी नहीं दबाना, ध्यान रखिएगा। फोर्थ टिप ये बहुत इंपॉर्टेंट है, नहीं तो सारा मॉइस्चर जो है वो ख़त्म हो जाएगा, जो कि छेना बनाने के लिए हमें चाहिए। अब इसे वापस रख के इसके ऊपर एक वेट रख देना है, ज़्यादा भारी नहीं रखना है, ध्यान रखिएगा। छेना को पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। अब बना लेते हैं हमारी दूसरी चाशनी, यानी कि कुकिंग सिरप। एक बड़ी सी कढ़ाई में दो कप शुगर डालेंगे और साथ ही डालेंगे पाँच कप पानी। फ्लेम को ऑन करेंगे। अब इस चाशनी को हमें एक बॉईल पे ले आना है। मैं इसको फ्लेम लो ही रख रही हूँ। जब तक ये चाशनी पकती है तब तक हम अपने रसगुल्ला शेप कर लेते हैं। छेना रेस्ट हो चुका है, इसे चेक कर लेते हैं। देखिए जब मैं इसे टच कर रही हूँ तो मेरे हाथ पे मॉइस्चर सर बना हुआ है। तो ये मॉइस्चर बहुत इंपॉर्टेंट है रसगुल्ला को बनाने के लिए। अब इस छेना को एक बड़ी सी प्रांत में ट्रांसफ़र कर लीजिए। अब इस छेना को तोड़कर हाथ से क्रम्बल करना है और अब इस छेना को प्रांत के एक साइड इकट्ठा कर लीजिए। अब इसे हमें मथना है, तो इसे मथने के लिए पाम का इस्तेमाल करना है और ऐसे थोड़ा थोड़ा पोर्शन लेंगे छेना का और इसे मथना शुरू करेंगे। हमें बेसिकली करना ये है कि जो छेना के पार्टिकल्स हैं उसको बिल्कुल फाइन करना है ताकि ये बिल्कुल मुलायम हो जाए। आपको छेना को तब तक मथना है जब तक ये परात ना छोड़ने लगे। बहुत हल्के हाथ से मथिएगा, ये मैं आपको फास्ट फॉरवर्ड में दिखा रही हूँ। देखिए परात छोड़ना शुरू हो गया है ये बिल्कुल। ये स्टेप भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये डिटरमाइन करेगा कि आपके जो रसगुल्ला है सही से शेप हो और उसमें कोई क्रैक ना आए। एक और इम्पॉर्टेंट टिप मैं यहाँ पे आपको देती हूँ, ओवर नीडिंग भी नहीं करना है, इसे ज़्यादा मथना भी नहीं है, नहीं तो ये अपना घी छोड़ देगा। इस स्टेज पे जब छेना आ जाए तो इसमें मैं ऐड करूँगी सिर्फ आधा टी स्पून मैदा। उसके बाद अच्छे से इसे मिला लीजिए। मिलाने के बाद आप देखेंगे हमारा छेना रेडी हो गया है। अब छेना को शेप कर लेते हैं। एक छोटा सा पोर्शन ले लेंगे और अपने दोनों हथेलियों के बीच पाम को यूज़ करते हुए इसे शेप करना है। ऐसे मसलते हुए शेप करना है ताकि आपके जो रसगुल्ले की शेप है बहुत बढ़िया और गोल सी बने। आपको ध्यान देना है कि इसके सरफेस पे क्रैक नहीं होने चाहिए, बिल्कुल स्मूथ होना चाहिए। ऐसे ही बाकी सारे रसगुल्लों को भी शेप कर लेंगे। एक बार आप सारे रसगुल्ले शेप कर लें तो इसको ढक देना है मॉइस्ट मसलिन क्लॉथ से, ताकि जो इसका सरफेस है वो ड्राई ना हो। अब चाशनी को देख लेते हैं। चाशनी में जितनी भी चीनी थी वो घुल चुकी है। चाशनी गर्म हो चुकी है। अब इसे रोलिंग बॉयल पे लाने के लिए इसे ढक देंगे। जब तक ये रोलिंग बॉयल पे आती है तो एक झोल तैयार कर लेते हैं। एक बाउल में लेंगे एक टेबलस्पून मैदा, उसमें डालेंगे एक चौथाई कप पानी। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी मैं इसको बताऊंगी आपको क्या करना है। इसे साइड में रख देंगे।
चाशनी रोलिंग बॉईल पे आ चुकी है। अब इसमें धीरे धीरे करके ऐड करेंगे जो हमने रसगुल्ला शेप किए थे। कितने बढ़िया लग रहे हैं, देखिए बनने के बाद तो मज़ा आ जाएगा खाने में। इसे दो से तीन मिनट के लिए हाई फ्लेम पर पकाना है बिना लिड लगाए। एक बार दो से तीन मिनट हो जाए तो जो झोल हमने तैयार किया था वो इसमें ऐड कर देंगे। और इस झोल से क्या होता है आप देखेंगे थोड़ी देर में। अब इसे लिड से कवर कर देंगे इमीडिएटली और इसे हाई फ्लेम पर कुक करेंगे 10 से 12 मिनट के लिए। ये झोल जो है इससे देखिए क्या हुआ है, ये झाग बन गई है और ये झाग से क्या है, स्टीम जो है वो वेसल के अंदर ही रहेगी और रसगुल्लों के ऊपर भी ये चाशनी कवर हो जाती है, उससे ये रसगुल्ले सही से पकते हैं। हाई फ्लेम पे होने की वजह से ये जो झाग है वो ऊपर तक आ जाती है, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, या तो आपको ढक्कन उठाना पड़ेगा या ढक्कन को साइड में रखना पड़ेगा ताकि ये जो झाग है वो ओवरफ्लो ना हो जाए और ये चाशनी जो है बर्तन से बाहर ना आ जाए। अब 10 से 12 मिनट इसे हाई फ्लेम पर पकाने के बाद लिड हटाएंगे। आप देख सकते हैं जो हमारे रसगुल्ले हैं अच्छे से फूल गए हैं, अच्छे से पक गए हैं। फ्लेम को ऑफ कर देंगे और 4 से 5 मिनट इसी चाशनी में उसे पकने देंगे। 5 मिनट बाद रसगुल्लों को इस तरीके से छान के जो हमारी डिपिंग वाली चाशनी है उसमें डाल देंगे। ट्रांसफ़र करने के बाद आधा घंटा आपको इंतज़ार करना पड़ेगा इसे खाने के लिए। जब रूम टेम्परेचर पे ये आ जाए तो उसके बाद इसे ठंडा करके या एज इट इज़ खा सकते हैं। पूरी वीडियो को अच्छे से फॉलो करेंगे तो कोई भी क्रैक नहीं आएगा आपके रसगुल्लों में और बढ़िया से ये रसगुल्ले तैयार होंगे, सॉफ्ट एंड स्पॉन्जी। आप ट्राई कीजिए ये रेसिपी और मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए कैसी लगी आप सबको ये रेसिपी। मैं मिलूंगी ऐसी ही और बढ़िया टेस्टी डिलीशियस रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, don't forget to like, share and subscribe.